लो फ्रेंड रादे रादे आज हम आपके लिए कौन वाला समूसा लेके आए हैं अभी हमारी तबेट ठीक नहीं हुई है बस यह हमारी पहले की वीडियो पड़ी थी इसलिए हम आपको दिखा रहा हैं इसके लिए हमने गेहूं का आटा ले लिए इसमें हल्दी डाल दी है औ उसके अंदर स्वात के अनुसार नमक डालेंगे और इसमें आजवाइन भी करश करके इसमें हम डाल देंगे इस तरह से हातों में डगड़की अज्राइन डाल देजी, यह हमने मिच की बीर डाल दिये, एक चमच की लगबग तेल डाल दिये, इसे हम मिक्स करेंगे, मिक्स करने के बाद इसे हम आटे की जैसा एक सक्त डू लगाएंगे, हलके हलका पानी डाल के पहले लगाना है, इस तरह से हमने आटे को अच्छे से गूत लिया है फैन हमारी तेवे तभी ठीक नहीं हुई है लेकिन ये पहले की वीडियो है हमें सपोर्ट करें और ये देखिया हमने तिल भी डाल दिया सफेद इसे हमने मिक्स करके डाल दिया है अब एक लोई उनाएंगे थोड़ी सी बाड़ी लोई चकले के बराबर हम रोटी बेलेंगे इतनी बड़ी और इसको बीच मिस एक कट लगाएंगे बीच में कट लगा दिया है कट लगाने के बाद आलू का मिसर उबला हुगा आलू उसमें मिर्चा प्याज हरी मिर्च नमक चट मसाला सब काटके हमने मिक्स कर लिया बारिक मिक्स कर लिया या भी तड़का भी लगा सकते हैं और इसे हमने किनारे किनारे पर रख देना है इ तो इसे हम घुमा के इस तरह से एक पीस उठाEMगे हम एक पीस आलू को ऐसे लंबे-लंबे में रख लिया है क्योंकि ने में ऐसे उठाया जैसे हम मेंदी कीब के बनाते हम उस तरह से हमें बनाना है ये कौन वाला समूशा है बहुत ही टेस्टी बनता है आप इसे इस तरह से मोड के और इस तरह से इसे मोड देजिए और हलका हलका सा इसे दबा दीजिएगा ताकि वो आँटे के सारे चिपक जाए इस तरह से हमने सारे कौन को बना लेना है ऐसे उठाके इस तरह से मोड देना है और ये हमारे एक एक करके सारे कौन को रेडी कर लिया है अब इसमें हमने ये हमने तीसरा वाला भी इसे भी इसी तरह से फोल्ड कर लेंगे बहुत आसानी से हो जाता है कोई दिक्कत नहीं होती है ये देखिए ये फोल्ड कर लिया है हमने अच्छे से और ये हमारे त्यार हो गया है कौन समोसे आप इसे हम कड़ाई में तेल करके फ्राई कर देंगे एक एक करके उसको मीडियम फ्लेम पे पकाना है हमें इसे कुरकुरा कस्ता करारा बनाना है इसे हम बीच बीच में अनल प्लेट करके चलाते रहेंगे आप हमारे चनल पे नए है सस्काइब का बटन दबाएं वीडियो के शाहिए नोटिफिकेशन आपके पास पहुसती रहेगी और वेल आकन को प्रेश करना बिलकुर मत बुलेगा हमें आपकी सपोर्ट की जरूरत है हमारी तविच खराब थी लेकिन हमने पहले की वीडियो पड़ी हुई थी उसमें आवाज जलके बना दी है और यह हमारे कोन वाले समोसे रेडी होगा है इसे हम एक एक करके निकाल देंगे इस तरह से यह दूसरा कोन हमारे समोसा आँगे रेडी होके और यह तीसरा होगा आप इसे अपने फैमिली फैंड के साथ जरूर सेर कीजेगा और लाइक में जरूर कीजेगा कमेंट में जरूर बताएगा कि यह कोन वाले समोसा कैसे बने थे दन्वाद